राज्यपाल तमिलिसाई सुंदरराजन ने कहा है कि विश्वविद्यालय में पढ़ने वाले छात्रों को अच्छा भोजन, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा, आवास और रोजगार प्रदान करने की आवश्यकता है। राज्य के विभिन्न विश्वविद्यालयों के छात्रों ने हैदराबाद राजभवन में राज्यपाल तमिलिसाई सुंदरराजन से मुलाकात की। छात्रों ने राज्यपाल तमिलिसाई को विश्वविद्यालय में समस्याओं के बारे में बताया। राज्यपाल ने आश्वासन दिया कि सरकार अब छात्रों की समस्याओं पर ध्यान देंगी। राज्यपाल तमिलिसाई ने कहा है कि छात्र विश्वविद्यालयों में मूलभूत सुविधाओं की मांग कर रहे हैं। राज्यपाल तमिलिसाई ने कहा है कि वह उन्हें सुलझाने का प्रयास करेगी। राज्यपाल ने इस बात की सराहना की कि छात्र न केवल नौकरी चाहने वाले हैं बल्कि भविष्य में नौकरी देने वाले भी हैं। राज्यपाल तमिलिसाई ने कहा है कि स्वतंत्रता समारोह के पचहत्तरवें वर्ष पूरे होने पर हर घर तिरंगा लहराने के अलावा एक ऑनलाइन निबंध लेखन प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा है। स्वास्थ्य मंत्री हरीश राव ने कहा है कि केंद्रीय मंत्री किशन रेड्डी वास्तव स्थिति को समझे बगैर बयान दे रहे हैं। उन्होंने कहा है कि किशन रेड्डी ऐसा मान रहे हैं जैसा बीबी नगर एम्स के मुकाबले कोई और अस्पताल नहीं है। हरीश राव ने आरोप लगाया है कि बीबी नगर एम्स अस्पताल में ना कोई मरीज है, ना कोई इलाज हो रहा है। अस्पताल में किसी तरह का कोई इलाज भी नहीं किया जा रहा है। गरीबों को कोई चिकित्सा सुविधा उपलब्ध नहीं है। हरीश राव ने कहा है कि बीबी नगर एम्स में पढ़ाई कर रहे मेडिकल के छात्रों को परेशानी हो रही है। हरीश राव ने कहा है कि भाजपा सरकार ने ही एम्स का स्तर गिरा दिया है। हरीश राव ने कहा है कि एम्स के पास ही स्थित पीएचसी में ग्यारह प्रसव किए गए, जबकि एम्स में भर्ती होने में किसी ने कोई दिलचस्पी नहीं दिखाई। केंद्रीय मंत्री किशन रेड्डी पिछले साल एम्स गए थे, लेकिन उन्होंने एम्स के लिए कुछ हासिल नहीं कर पाए। मंत्री हरीश राव ने कहा है कि तेलंगाना के विकास पर भाजपा सरकार विशेष ध्यान नहीं दे रही है। उन्होंने कहा है कि भाजपा नेताओं को टीआरएस को दोष देने और आलोचना के बजाय तेलंगाना एम्स पर ध्यान देने की जरूरत है। हरीश राव ने कहा है कि भाजपा नेताओं का कहना है कि उस्मानिया अस्पताल में इलाज ठीक ढंग से नहीं किया जा रहा है। केंद्रीय मंत्री किशन रेड्डी को उस्मानिया अस्पताल का दौरा कर यह देखना चाहिए कि यहां के मेडिकल स्टाफ किन मुश्किलों का सामना कर रहे हैं और उनका इलाज कैसे चल रहा है। हरीश राव ने किशन रेड्डी पर निशाना साधते हुए कहा है कि केंद्रीय मंत्री को डॉक्टरों का इस तरह अपमान नहीं करना चाहिए। मंत्री हरीश राव ने केंद्रीय मंत्री किशन रेड्डी से पूछा कि अगर उस्मानिया में चिकित्सा सेवाएं अच्छी नहीं है तो घुटने की रिप्लेसमेंट सर्जरी, अंग प्रत्यारोपण सर्जरी और अन्य दुर्लभ उपचार कैसे किए जा रहे हैं।
अनावरण समारोह समिति के अध्यक्ष सांसद के केशव राव ने भारत की स्वतंत्रता के द्विसप्ताह के हीरक जयंती समारोह से संबंधित लोगों का अनावरण रविंद्र भारती में किया। केके ने कहा है कि वह दो सप्ताह तक चलने वाले इस समारोह के लिए लोगों का अनावरण करके खुश है। उन्होंने कहा है कि राष्ट्रीय ध्वज में धर्म का प्रतिनिधित्व करने वाला धर्म चक्र है। स्वतंत्र भारत के उत्सव में सभी को भाग लेना चाहिए। केके ने कहा है कि अंग्रेजों ने हमारे पूर्वजों को बहुत दुख पहुंचाया है और हमारे बलिदानों को याद करने के लिए हीरक जयंती मनाया जा रहा है। उन्होंने कहा है कि यह कार्यक्रम किसी के लिए प्रतिस्पर्धा नहीं है, यह सभी के लिए है। हीरक जयंती उत्सव के आयोजन के लिए विशेष व्यवस्था की गई है। सभी सिनेमाघरों में महात्मा गांधी की फिल्म दिखाई जाएगी। बताया गया है कि पंद्रह दिनों तक प्रदेश भर के ऐतिहासिक स्थलों पर बिजली की रोशनी से सजावट की जाएगी। खैरताबाद विधायक दानम नागेंद्र ने कहा है कि भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बंडी संजय अगले चुनाव में मुख्य मंत्री बनने का सपना देख रहे हैं। उन्होंने कहा है कि अगले चुनाव में जनता विपक्षी दलों को सबक सिखाएंगे। सीएम केसीआर राज्य के 119 निर्वाचन क्षेत्रों को समान रूप से विकसित करने के लिए कड़ी मेहनत कर रहे हैं। किंगकोटी शेयर गेट पर सरकारी अधिकारियों के सत्रह हितग्राहियों को डोनेशन शादी मुबारक चेक बांटे गए। इस मौके पर उन्होंने इस बात से इनकार किया कि कुछ नेता कह रहे हैं कि उपचुनाव होने पर ही क्षेत्र का विकास होगा। उन्होंने कहा है कि कुछ लोग दल बदल रहे और स्वार्थ के लिए उपचुनाव में जा रहे हैं।
को और आज शादी मुबारक के चेक्स लेने वाले सभी फैमिलीज को मैं दिल से मुबारकबाद देते हुए आज खासकर जैसा हमारे बहन बहन ने बताया, माइनॉरिटीज की माशी हालात को मद्देनजर रखते हुए हर दिल अजीज चीफ मिनिस्टर जो गरीबों के मसाई मसाई है और गरीबों के हमदर्द है, उन्होंने एक ऐसा प्रोग्राम, मैं समझता हूँ हिंदुस्तान के अंदर ऐसा कोई भी प्रोग्राम नहीं है। आज जो शादी मुबारक हो, कल्याण लक्ष्मी हो, बहुत सारे काम, ये प्रोग्राम जो है हिंदुस्तान में कोई रियासत में नहीं है, सिर्फ और सिर्फ और तेलंगाना में है। और तेलंगाना के अवाम की जो है माशी हालात को मद्देनजर रखते हुए एक दलित बंधु हो, माइनॉरिटी फाइनेंस कॉरपोरेशन हो, जो वो माइनॉरिटीज का जो ओवरसीज एजुकेशन के लिए हो, ऐसा देखे गए तो इतने की प्रोग्रामों को उन्होंने अंजाम दिया। तो लिहाजा हम आप लोगों से यही बात गुजारिश करेंगे, हम लोग को तो पांच साल हम मेहनत करते हैं, अच्छे बुरे में हम साथ रहेंगे। और ऐसे प्रोग्राम जो है अगर चलना है आगे चल के भी, जैसा आज जो है हम सत्रह लोगों को शादी मुबारक के चेक दे रहे, तो ऐसे हकदारा बहुत है रियासत तेलंगाना के अंदर, माइनॉरिटी ही नहीं। अरे जरूर अजीज माइनॉरिटी से नहीं बल्कि बहुत सारे लोग ऐसी माशी हालात से जो है अपनी रोजमर्रे की जिंदगी गुजारने के लिए क्या क्या तकलीफों को उठाते हैं हमको मालूम है। और उनके घर में एक एक घर में इतने लोग रहते हैं, कमाने वाला एक रहता, खाने वाले ज्यादा रहते। ऐसे चीजों को जो है मद्देनजर रखते हुए चीफ मिनिस्टर साहब इतने प्रोग्राम को उन्होंने अंजाम दिया। आज अगर शादी मुबारक हो, कल्याण लक्ष्मी हो, दलिता बंधु हो, ओवरसीज एजुकेशन हो, free KG KG to PG education हो, और जो है आज हॉस्पिटल में अगर कोई गिरा तो उसका भी ट्रीटमेंट के लिए चीफ मिनिस्टर साहब जो है चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंड के जरिए हम कई काफी लोगों को, यहाँ के बस्ती वालों को भी काफी लोगों को हमने फायदा किया। लेकिन एक हमारा जिम्मेदारी समझते हैं, हम कोई मेहरबानी नहीं कर रहे। लेकिन आप लोगों से एक ही हम गुजारिश कर सकते, पांच साल हम जिस तरीके के साथ मेहनत करके गरीबों के बीच में रहते हुए और पब्लिक के दरमियान में रहते हुए उनका अच्छा बुरा में साथ देते हुए, पांच साल के बाद जब इलेक्शन आता या तरह तरह के लोग पैदा हो जाते, जैसे पानी के बुड़बुड़े उड़ते वैसा उठ जाते लोग, वैसे लोगों से आप आजाद होना चाहिए। इसलिए कि आज जो है हिंदुस्तान के अंदर एक ऐसा फिरका परस्त ताकत उभरने की कोशिश कर रही है, वैसे पार्टियों को जो है अगर हम लोग कंट्रोल नहीं करेंगे, थोड़ा सा अपना गलती के तरफ से जो है आज जो है फिरका परस्त पार्टियां जो है हिंदुस्तान के अंदर क्या क्या हम लोगों को तकलीफ उठाना पड़ रहा।
वाईएसआर तेलंगाना पार्टी की अध्यक्ष वाईएस शर्मिला ने कहा है कि तेलंगाना को जो मिला वह मेघा कृष्णा रेड्डी और केसीआर के लिए था। उन्होंने आरोप लगाया है कि सरकार सभी परियोजनाएं मेघा कृष्णा रेड्डी को दे रही है क्योंकि तेलंगाना में कोई अन्य ठेकेदार नहीं है। शर्मिला ने सरकार से सवाल किया है कि कालेश्वरम, पालमूरू और मिशन भगीरथ परियोजनाओं का ठेका मेघा कृष्णा रेड्डी क्यों दिया गया है। शर्मिला ने जलासौधा के मुख्य अभियंता को परियोजनाओं के नाम पर केसीआर पर भ्रष्टाचार का आरोप लगाते हुए ज्ञापन सौंपी। उन्होंने कहा है कि केसीआर ने जितने अवैध काम किए हैं देश में या अन्य राज्यों में किसी और ने नहीं किया होगा। मेघा कृष्णा रेड्डी केसीआर एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं। भाजपा विधायक इटेला ने कहा है कि टीपीसीसी प्रमुख रेवंत रेड्डी ने अपना पुराना रवैया नहीं छोड़ा है। इटेला राजेंद्र ने कहा है कि राजगोपाल रेड्डी और उनके बारे में रेवंत रेड्डी बेबुनियाद आरोप लगा रहे हैं। इटेला ने कहा है कि रेवंत रेड्डी एक विक्षिप्त की तरह बयानबाजी कर रहे हैं। रेवंत रेड्डी ब्लैकमेल करके इस स्तर पर आ गए हैं। क्षेत्रीय दलों के जन्म का कारण कांग्रेस ही है। जब कांग्रेस अहंकार से तेलुगु भाषियों को अपमानित किया था, तब क्या स्वाभिमान की लड़ाई के लिए तेदेपा की स्थापना नहीं की गई थी? इटेला ने कहा है कि मुनुगोडु में एक बार फिर स्वाभिमान की लड़ाई है। इटेला राजेंद्र ने साफ किया है कि लोग सीएम केसीआर, जिन्होंने विधायकों को पैसे के बल खरीदने की रणनीति अपनाई है, को सबक सिखाएंगे।
बीजेपी नेता डी के अरुणा ने कहा है कि लोग रेवंत रेड्डी को तेलंगाना का चंद्रबाबू मानते हैं। वे इस तरह बयान दे रहे हैं जैसा कि उनका जन्म किसी कांग्रेसी नेता के घर हुआ हो। उन्होंने कहा है कि उन्हें अपनी भाषा बदलनी चाहिए। उन्होंने आलोचना की कि रेवंत रेड्डी इस तथ्य को पचा नहीं पा रहे हैं कि राजगोपाल रेड्डी भाजपा में शामिल हो रहे हैं। उन्होंने आंदोलन के दौरान सोनिया और राहुल पर रेवंत की टिप्पणियों का वीडियो चलाया। सोनिया गांधी की आलोचना करने वाले रेवंत के शब्दों को लोग आज तक नहीं भूले हैं। दुर्गा दीपलाल चौहान ने कहा है कि विभिन्न संभागों में किए जा रहे पेय जल पाइपलाइन के कार्य स्वच्छ जल की समस्या का स्थायी समाधान दिखा रहे हैं। महापौर दुर्गा दीपलाल चौहान ने कहा है कि राज्य की शिक्षा मंत्री सबिता इंदिरा रेड्डी के सहयोग से मीरपेट नगर निगम का विकास किया जा रहा है। महापौर ने मीरपेट नगर निगम माहेश्वरम निर्वाचन क्षेत्र रंगारेड्डी जिला के अंतर्गत लक्ष्मी नगर कॉलोनी तेरहवें मंडल में पेयजल की पाइपलाइन का शिलान्यास किया। उन्होंने कहा है कि शहर के उपनगरीय क्षेत्र में 1200 करोड़ से कार्य किया जा रहा है। इसके तहत लक्ष्मी नगर में तेरहवें मंडल का शिलान्यास किया गया है। इस कार्यक्रम में महापौर दुर्गा दीपाल चौहान, उप महापौर थिगला विक्रम रेड्डी, स्थानीय पार्षद नरेंद्र, बारहवीं मंडल के पार्षद रवि नायक, लक्ष्मी नगर कॉलोनी निवासी विजय कुमार, कृष्णैया, सुरेश, श्रीनिवास, बलराज, शंकर, श्रवण कुमार, महादेव भार्गव ने भाग लिया। भाजपा पार्षद अकुला श्रीवानी अंजन कुमार ने जोनल कमिश्नर पंकजा से सरूर नगर संभाग में हो रहे विकास कार्यों की शिकायत की। जोनल कमिश्नर को बताया गया कि संभाग में काम धीमी गति से चल रहा है। सरूरनगर मंडल में यूजीडी पाइपलाइन, विजयापुरी कॉलोनी नहर, जेबी कॉलोनी नहर, सीसी रोड और कैच पिट कवर के मरम्मत कार्य को मंजूरी देने के लिए पार्षद अकुला श्रीवानी ने जोनल कमिश्नर पंकजा को ज्ञापन सौंपा। तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद में एक और ऐतिहासिक इमारत उद्घाटन के लिए तैयार है। शहर में तेलंगाना राज्य पुलिस कमांड कंट्रोल बिल्डिंग का निर्माण पूरा हो गया है। इस इमारत की तस्वीरें सोशल मीडिया पर पोस्ट करने वाले मंत्री केटीआर ने बुधवार शाम ट्वीट कर इमारत की अहमियत बताई। केटीआर ने कहा है कि Telangana state police integrated command and control centre के नाम से बनी इस इमारत को विश्व स्तरीय मानकों के साथ बनाया गया है। उन्होंने कहा है कि इसे देश का सबसे आरामदायक सरकारी भवन माना जाएगा। केटीआर ने कहा है कि सीएम केसीआर कल इस भवन का उद्घाटन करेंगे।
रंगारेड्डी जिला एमएमआरपीएस कमेटी के सदस्यों ने साफ कर दिया है कि जब तक एससी का वर्गीकरण नहीं हो जाता उनका संघर्ष नहीं रुकेगा। राजेंद्र नगर सर्कल बुडवेल बाबू जगजीवन राम एमएमआरपीएस नेताओं की क्रमिक भूख हड़ताल छठे दिन पहुंच गई है। तेलंगाना राज्य मादिगा आरक्षण संघर्ष समिति के अध्यक्ष मंदा कृष्णा मादिगा के नेतृत्व में एबीसीडी वर्गीकरण के लिए राष्ट्रीय व्यापी रिले भूख हड़ताल के हिस्से के रूप में एमएमपीएस नेताओं ने केंद्र सरकार की एबीसीडी की नीति के विरोध में बुडवेल में क्रमिक भूख हड़ताल आरंभ की है। अंबेडकर युवाजन संगम एमएमआरपीएस के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष वनम नरसिम्हा मादिगा ने कहा है कि एबीसीडी वर्गीकरण में वैधता जोड़ने के लिए संसद के मानसून सत्र में एक विधेयक पेश किया जाना चाहिए। बेटी को जन्म देने पर पत्नी को घर से निकाल देने वाले एक सॉफ्टवेयर कर्मचारी के घर के सामने महिला संगठनों ने विरोध प्रदर्शन किया। इस दौरान उसकी पत्नी भी वहां मौजूद थी। सैदाबाद इंद्रप्रस्थान कॉलोनी की गोरेनाका श्रीकांत ने 2014 में बड़ों की मौजूदगी में सैदाबाद की स्वप्ना से शादी की थी। 12 लाख दहेज, 25 तोले सोना दहेज के रूप में दिया गया, लेकिन श्रीकांत ने अपनी पत्नी और बच्चों को घर से बाहर निकाल दिया। जब उन्होंने अपनी पहली डिलीवरी में एक लड़की को जन्म दिया, बड़ों की मौजूदगी में समझौता करने के बाद वह अपनी पत्नी को वापस घर ले आया। दूसरी डिलीवरी में एक लड़का और एक लड़की हुई। दूसरी बार भी लड़की को जन्म देने के कारण उसे घर से निकाल दिया गया। महिला संगठनों ने घर के सामने धरना देकर महिला का समर्थन किया। महिला संगठनों ने कहा है कि जब तक पत्नी और बच्चों को घर नहीं ले जाया जाता तब तक वे यहां से नहीं हटेंगे। लेकिन जब श्रीकांत के घर की छत से वीडियो लिया गया तो महिला समूह नाराज हो गए और घर में घुसने की कोशिश करने लगे। पुलिस के हस्तक्षेप करने पर स्थिति तनावपूर्ण हो गई।
ఆడబిడ్డలు ఆడపడుచులు ఇంట్లో ఉంటారంట. ఆ పాప వచ్చేమో రోడ్డు మీద ఉంచింది. ఆ పోలీస్ పోలీస్ స్టేషన్కి వెళ్ళి కంప్లైంట్ ఇచ్చిందంట. ఆ పాప కంప్లైంట్ ఇవ్వగానే కనీసం త్రీ డేస్ తిరిగిందంట, రెస్పాన్సిబిలిటీ లేదంట. పోలీస్ స్టేషన్లు ఉన్నాయి మనకి, ఏమన్నా జరిగితే వెళ్ళి పోలీసు వాళ్ళకి చెప్పుకుంటాం కదా అని అనుకుంటాం మనం. కనీసం పోలీసు వాళ్ళు కూడా ఆ పాపకి మరి ఆసరా కల్పించి మరి ఇప్పుడు వరకు మూడు రోజులు, గత మూడు రోజుల నుంచా మూడు రోజుల నుంచి కూర్చుంటే కూడా కనీసం ఆ బాబుని పిలిపించి మరి ఇద్దరిని సమన్వయించి, ఆమె నాకు మొగుడొద్దు అనట్లేదు కదా, భర్త కావాలంటుంది. బ- అప్పుడు అమ్మ తల్లి తండ్రి కట్న కానుకలు ఎన్నో ఇచ్చి ఎంతో వేడుకగా పెళ్లి చేసి పిల్లని అత్తగారింట్లో సుఖంగా ఉంటుంది.
भाजपा नेता टीएन मुरारी ने छावनी बोइनपल्ली सरकारी स्कूल के परिसर में स्थित स्वयंभू विघ्नेश्वर मंदिर में विशेष पूजा अर्चना की। टी एन मुरारी ने कहा है कि प्रत्येक बुधवार को भोजन दान कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। टी एन मुरारी ने कहा है कि वे मंदिर के विकास के लिए हर संभव प्रयास करेंगे और जब तक मंदिर का विकास नहीं हो जाता अन्नदान और होमम विशेष पूजा कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। इस कार्यक्रम में भाजपा नेता अर्जुन यादव, कन्या प्रकाश, कट्टाला मंडी राजू, ओंकार श्रीनू यादव, रजनीकांत और कई अन्य लोगों ने भाग लिया। दिवंगत एनटीआर की बेटी कंठमनेनी उमा महेश्वरी का अंतिम संस्कार हो चुका है। उमा महेश्वरी को अंतिम संस्कार में बालकृष्णा और रामकृष्णा उपस्थित थे। पति श्रीनिवास प्रसाद ने उमा महेश्वरी को अंतिम संस्कार में बालकृष्ण और रामकृष्णा उपस्थित थे। पति श्रीनिवास प्रसाद ने उमा महेश्वरी को मुखाग्नि दी। अंतिम संस्कार में तेदेपा नेता चंद्रबाबू, नंदमूरी बालकृष्णा, लोकेश परिवार के सदस्य और कई फिल्म और राजनीतिक हस्तियां शामिल हुई। स्वतंत्रता दिवस के हीरक जयंती के अवसर पर शहर के श्री सावित्री कन्या उन्नत पाठशाला में राखी बनाना सिखाया गया। इस अवसर पर बच्चों के बीच मिठाइयां वितरित की गई। लॉयंस क्लब के अध्यक्ष जारीनाथ रानी, पूर्व अध्यक्ष अलका मनीषा सतवंती सरायवाला ने राष्ट्रीय गान गाया।